नमस्कार दोस्तों, गुड Modicare मॉर्निंग। मैं संदीप कुमार और आप लोग देख रहे हैं rocking Modicare club. Friends, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Modicare की एक और इनकम के बारे में जिसका नाम है डायरेक्टर बोनस। दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने आपके साथ शेयर किया था कि किस तरह से हम हमारी एपीबी बोनस की कैलकुलेशन कर सकते हैं, जो हमारा कैशबैक होता है उसकी कैलकुलेशन कैसे होती है। और दोस्तों, आज उसी क्रम में जिस तरह से हमारा कैशबैक 16% पे पहुंचता है तो हमारे पास एक टाइटल आ जाता है शानदार, जिसका नाम होता है डायरेक्टर। एंड जब डायरेक्टर बन जाते हैं तो लोगों के मन में सवाल आता है कि हमारा जो डायरेक्टर का बोनस है वो कैसे आएगा, किस तरह से हम डायरेक्टर बोनस के लिए क्या बिजनेस हमें करना पड़ता है एंड उसकी कैलकुलेशन कैसे होती है। तो ये सारी की सारी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा एंड चलिए शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कि हमारा जो डायरेक्टर बोनस है वो आता कैसे है। जी हाँ दोस्तों, जब आप और आपके द्वारा सिस्टम में लाए गए लोग Modicare से खरीदारी करते हैं और जुड़ते जुड़ते जब आपका एक्यूमुलेटिव पीवी 4001 हो जाता है, यानी कि 1,08,027 बिजनेस वॉल्यूम, और अगर मैं पैसों की बात करूं तो लगभग दो लाख बीस से पच्चीस हज़ार रुपये का टोटल टर्नओवर जब आपका पूरे नेटवर्क के साथ में हो जाता है तो आप कंपनी में डायरेक्टर लेवल पे पहुंच जाते हैं और यहीं से आपको शुरुआत होती है डायरेक्टर बोनस मिलने की। अब हम समझते हैं सबसे पहले कि डायरेक्टर बोनस कैसे बनता है। दोस्तों, डायरेक्टर बोनस पाने के लिए हमें डायरेक्टर बोनस पॉइंट कैलकुलेट करने होते हैं। मान लीजिए किसी एक डायरेक्टर ने पूरे मंथ के अंदर 50,000 बिजनेस वॉल्यूम जनरेट किया, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। 50,000 बिजनेस वॉल्यूम अगर उसने जनरेट किए तो उन जनरेट बीवी से हम 6% की कैलकुलेशन करते हैं, जिससे कि हमारा डायरेक्टर बोनस पॉइंट कैलकुलेट हो गया आ जाता है। एंड जो डायरेक्टर बोनस पॉइंट हमारे आते हैं उनसे हम डायरेक्टर जो इसकी वैल्यू होती है डायरेक्टर बोनस पॉइंट की, उसको हम मल्टीप्लाई करके हमारी अमाउंट जो है वो निकालते हैं। आइए समझते हैं कि 4% का टर्नओवर कंपनी का किस तरह से डायरेक्टर्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होता है। मान लीजिए दोस्तों, Modicare ने टर्नओवर किया 10 करोड़ रुपीस का, तो उसके बिजनेस वॉल्यूम माने जाएंगे 5 करोड़, क्योंकि बिजनेस वॉल्यूम हमारे ऑलमोस्ट 50% होते हैं। उन 5 करोड़ का 4% जो पूल निकलेगा वो निकलेगा डायरेक्टर्स के लिए। एंड जितने क्वालिफाइड डायरेक्टर जो उस मंथ के अंदर होंगे उनसे जो डायरेक्टर बोनस निकलेगा, जो डायरेक्टर बोनस क्वालिफिकेशन लोग करेंगे उसको उससे डिवाइड करके जो पॉइंट की वैल्यू निकलती है वो हमारा डायरेक्टर बोनस की वैल्यू को निकालने में हमारी हेल्प करता है। फ्रेंड्स, अप्रोक्सीमेट इस वैल्यू की जो पॉइंट है इसकी वैल्यू होती है लगभग एक रुपये पच्चीस पैसे। जब से ये नया समीर मोदी आज़ादी प्लान अनलिमिटेड लॉन्च हुआ है तब से लगभग एक रुपये बीस पैसे से लेके एक रुपये चालीस पैसे के बीच में अप्रोक्सीमेट डायरेक्टर बोनस जो पॉइंट है उसकी वैल्यू निकल के आती है हमारे सामने। सो ये हर मंथ डिफरेंट कर वेरी करती है, क्योंकि जिस तरह से कंपनी का टर्नओवर होता है उसी तरीके से कंपनी का जो डायरेक्टर बोनस पॉइंट की वैल्यू है वो डिपेंड करती है।
आइए अब कुछ एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं कि हमारा जो नेटवर्क है उसके साथ जब हम कितना बिजनेस वॉल्यूम जनरेट करेंगे उससे हमारा डायरेक्टर बोनस बनेगा कैसे। सो, सबसे पहला एग्जाम्पल हमारी स्क्रीन के ऊपर जो आपको दिख रहा है वो ये है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप 16% पे हैं और आपके नेटवर्क में आपने 6 लोगों को प्लेस किया है। तो उन 6 लोगों में से आपका 1 2 3 4 5 6, तो फर्स्ट नंबर का पर्सन जो है वो 10,000 बिजनेस वॉल्यूम करता है, सेकंड 15,000, थर्ड करता है 25,000, फोर्थ करता है 5,000, फिफ्थ नंबर करता है 15,000 एंड सिक्स्थ नंबर अगेन करता है 10,000। ये छह लोग मिलके लगभग 80,000 बिजनेस वॉल्यूम जो है वो जनरेट कर रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पे एक बात और देखने की ज़रूरत है कि डायरेक्टर बोनस अगर आपको ज़्यादा पाना है तो आपका जो बिजनेस वॉल्यूम है पूरे ग्रुप के साथ जितना ज़्यादा होगा उतना ही डायरेक्टर बोनस आपका मैक्सिमम आएगा। तो अब इसकी कैलकुलेशन करते हैं। टोटल बिजनेस वॉल्यूम जो जनरेट हुआ हमारा वो हुआ पूरे ग्रुप के साथ 80,000 एंड 80,000 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 6% से, जिससे कि हमारे निकलेंगे डायरेक्टर बोनस पॉइंट। तो फ्रेंड्स 80,000 का 6% होता है 4,800, 4800 डायरेक्टर पॉइंट हमारे यहाँ पे आ गए। एंड इसके अगर हम डायरेक्टर बोनस यहाँ से कैलकुलेट करें तो 4800 डायरेक्टर पॉइंट को हम मल्टीप्लाई करेंगे, हाँ डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे सॉरी 1.25 से, तो हमारा जो अमाउंट निकल के आएगा 6000 रुपये का। तो दोस्तों अगर हमारे नेटवर्क से इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग अगर 80,000 बिजनेस वॉल्यूम जनरेट होते हैं तो हमारा डायरेक्टर बोनस जो बनेगा वो 6000 रुपये बनेगा। एंड इसके अलावा जो एक्यूमुलेटिव परफॉर्मेंस बोनस रहेगा वो हमारा अलग रहेगा, जो हमारी सेल्फ की परचेजिंग का प्लस डिफरेंशियल अमाउंट का रहेगा, जो हमने आपके साथ लास्ट वीडियो में शेयर किया था। अब एक दूसरे सिनेरियो को समझते हैं। एक सवाल दोस्तों दूसरे के मन में, हम आजकल लोगों के मन में और ज़्यादा आता है, जिसमें कि अगर हमारे नीचे कोई लेग 16% पे पहुंच जाती है लेकिन वो डायरेक्टर क्वालिफाई नहीं करती तो उनके बिजनेस वॉल्यूम का क्या होगा। तो दोस्तों आज से लगभग 4-5 महीने पहले कंपनी ने इस चीज़ को अनाउंस कर दिया था कि अगर आप अपना एक बार का टाइटल जो है वो अपना प्योर क्वालिफाई कर लेते हैं 33,750 के साथ नॉन डायरेक्टर लेग से, मतलब कि आपकी जो 16% की लेग है उनको छोड़ के बाकी जो भी लेग हैं उनको अगर आप टोटल मिला के किसी एक महीने में 33,750 बिजनेस वॉल्यूम अगर अपना कंप्लीट कर लेते हैं तो उससे अगले महीने में जो आपकी नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर लेग हैं जो 16% पे तो हैं लेकिन डायरेक्टर नहीं है, सो उनका जो बिजनेस वॉल्यूम होगा वो भी आपके डायरेक्टर टाइटल को क्वालिफाई करने में आपकी हेल्प करेगा। सो ये सिनेरियो आपका कुछ इस तरीके से बनेगा अगर इस तरह का कोई स्ट्रक्चर आपके नेटवर्क में है।
यहाँ छः लोग हैं हमारे, ए करता है बीस हज़ार, बी करता है पंद्रह हज़ार, सी करता है पच्चीस हज़ार, अगेन डी करता है पाँच हज़ार, ई करता है पंद्रह हज़ार। और अब जो हमारा एफ है वो हमारा सिक्सटीन परसेंट पे है, लेकिन ये डायरेक्टर क्वालिफाई नहीं कर पाता और ये अठारह हज़ार बिजनेस वॉल्यूम जो है पूरे मंथ में जनरेट करता है, इसलिए इसका सेल्फ टाइटल हुआ नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर। सो अब यहाँ पे डायरेक्टर बोनस की कैलकुलेशन कैसे होगी इसको थोड़ा सा समझते हैं। दोस्तों यहाँ पे 80,000 बिजनेस वॉल्यूम हमारा जनरेट हुआ इन पाँच लाख के साथ, लेकिन पिछले महीने भी हमने अपना डायरेक्टर क्वालिफाई किया था, तो अब जो ये अठारह हज़ार होगा ये हमारा इसके अंदर काउंट होगा। तो हमारा टोटल डायरेक्टर बोनस जो बीवी बिजनेस वॉल्यूम हुआ वो हुआ 98,000 का। एंड हमारे डायरेक्टर बोनस पॉइंट कैलकुलेट करेंगे, 98,000 को हम डिवाइड करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे सॉरी छः परसेंट से, तो हमारा जो डायरेक्टर बोनस पॉइंट आए हमारे वो आए अठावन सौ अस्सी। एंड हमारा डायरेक्टर बोनस बनेगा दोस्तों, इसको 1.25 से अगर हम गुना करते हैं तो सात हज़ार तीन सौ पचास रुपये। तो फ्रेंड्स अब जो लोग भी आपके नेटवर्क के अंदर एनक्यूडी हैं, अगर आपने एक बार अपना सेल्फ एनक्यूडी लेग से अलग अगर आपने 33,750 के साथ में अगर आपने क्वालिफाई कर लिया है, तो इसके बाद जितने भी 16 परसेंटर आपके नेटवर्क के अंदर हैं, चाहे वो कितनी भी डेप्थ के अंदर हो, जब तक एक टाइटल क्वालिफाई नहीं हो जाता डायरेक्टर का, वो सारा का सारा बिजनेस वॉल्यूम आपको रोल अप के रूप में काउंट किया जाएगा। आइए एक और एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं किस तरह से हमारा डायरेक्टर बोनस जो है वो काउंट होता है। दोस्तों आपने नेटवर्क शुरू किया और आपने सिस्टम के अंदर छः लोगों को एनरोल किया। अब यहाँ पे अगर हम बात करें छः लोगों की, ये हमारा फर्स्ट मंथ था। इसके बाद सेकंड मंथ के अंदर जो छः लोग थे उन सारे के सारे लोगों ने अपने नीचे तीन तीन लोगों का नेटवर्क बिल्ड किया। एंड दोस्तों इसके बाद अगले तीसरे महीने के अंदर इन तीन तीन लोगों ने, जो कि मिलके हमारे टोटल 18 लोग हो गए थे, उन्होंने दो दो लोगों को सिस्टम के अंदर और एनरोल किया। तो अब हमारा टोटल टीम साइज जो है आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये हो गया हमारा 60। और जैसे ही हमारा टोटल टीम साइज 60 का हुआ, इनमें से हर कोई पर्सन जो है वो 2000 पर्सनल बिजनेस वॉल्यूम की खरीदारी कर रहा है, लगभग 4000 रुपये की। तो अगर हम 4000 की खरीदारी करते हैं तो लगभग 2000 बिजनेस वॉल्यूम हमारे जनरेट हो जाते हैं। तो अब यहाँ पे हम कैलकुलेशन करते हैं डायरेक्टर बोनस पॉइंट की। तो 60 लोग अगर दो दो हज़ार रुपये की खरीदारी करेंगे तो हमारा पूरा बिजनेस वॉल्यूम हुआ एक लाख बीस हज़ार। तो फ्रेंड्स एक लाख बीस हज़ार के डायरेक्टर बोनस जब हम कैलकुलेट करेंगे 6% से, तो हमारे डायरेक्टर बोनस पॉइंट निकल के आए 7200। एंड जो हमारा डायरेक्टर बोनस बनेगा 7200 इंटू 1.25, तो हमारा पैसे निकल के आए फ्रेंड्स नौ हज़ार रुपये। तो दोस्तों अगर हमारा टीम साइज 60 लोगों का है और वो सारे दो दो हज़ार बिजनेस वॉल्यूम जनरेट करते हैं और इस तरह का नेटवर्क अगर हमारा बन जाता है तो डायरेक्टर बोनस हम यहाँ से नौ हज़ार रुपये का कमाएंगे। आइए एक और एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं कि director bonus plus APB bonus इनकी मिला के हमारी टोटल चेक की कैलकुलेशन इस तरह के सिनेरियो में कैसे होगी। तो दोस्तों ये हमारा सिनेरियो था कि आपको डायरेक्टर बोनस पाने के लिए एक दो छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान करना है। सबसे पहले आपको अपना पर्सनल जो है वो 26 पीवी मिनिमम आपको डालना है, 702 बीवी लगभग 1500 रुपये का बिजनेस वॉल्यूम जो है वो आपको जनरेट करना है और आपका पूरी टीम के साथ मिला के 1250 पीवी या फिर 33,750 बीवी लगभग आपका एक मंथ में अगर हो जाता है तो आप डायरेक्टर बोनस पाने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमने पिछली बार जो नेटवर्क आपके स्ट्रक्चर जो आपके साथ शेयर किया था, ये टोटल टीम साइज हुआ हमारा 60 लोगों का और ये 60 के 60 लोग दो दो हज़ार रुपये की खरीदारी कर रहे हैं। तो टोटल जो हमारा खरीदारी हुई वो हुई एक लाख बीस हज़ार बिजनेस वॉल्यूम की और इससे हमारे डायरेक्टर पॉइंट जो जनरेट हुए सिक्स परसेंट के अकॉर्डिंग वो हुए सात हज़ार दो सौ और अगेन यहाँ पे डायरेक्टर बोनस हमारा क्रिएट हुआ नौ हज़ार रुपये का। अब इस केस में हम ये समझते हैं कि हमारा टोटल चेक कितने रुपए का बनेगा। तो दोस्तों इसके अंदर हमारा सेल्फ परचेज किया था हमने 2000 बिजनेस वॉल्यूम का और हम खुद 16% पे हैं, तो 2000 का 16% हुआ 320 रुपये। तो सबसे पहला एपीबी आएगा हमें हमारी खुद की परचेजिंग करने का जो हुआ 320 रुपये। इसके बाद आपका लेवल है 16% का और आपके टोटल टीम का लेवल जो है वो 10% का है। अंजू एक बार मान के चलते हैं एग्जांपल से कि 10% पे आपके पूरे नेटवर्क के लोग हैं, क्योंकि अगर स्ट्रक्चर के हिसाब से अगर आप बिजनेस वॉल्यूम काउंट करेंगे तो लगभग हर किसी का टाइटल जो है इन छः के छः लोगों का वो लगभग 10% के आसपास का पहुंच जाता है। तो दोस्तों 6% का डिफरेंशियल अमाउंट हुआ और बिजनेस वॉल्यूम जनरेट हुआ पूरे नेटवर्क के साथ में एक लाख बीस हज़ार। तो एक लाख बीस हज़ार का छः परसेंट होता है सेवेंटी टू हंड्रेड, लगभग बहत्तर सौ रुपये हमारा जो हुआ एपीबी बोनस हुआ। तो अब हम टोटल चेक की जब कैलकुलेशन करेंगे तो हमारा टोटल चेक होता है फ्रेंड्स नाइन थाउजेंड रुपीज़ का हमारा हुआ director bonus and seven hundred seventy two hundred सात हज़ार दो सौ रुपये का हुआ हमारा एपीबी बोनस। तीन सौ बीस रुपये की परचेजिंग हमारी खुद की थी जिसका हमारे पास कैशबैक के रूप में पैसा आया। तो यहाँ पे हमारा जो टोटल चेक हुआ दोस्तों वो हुआ सोलह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये का। फ्रेंड्स ये कुछ सिनेरियो थे जिसमें कि हमने आपके साथ शेयर किया कि हम किस तरह से डायरेक्टर बोनस को है कैलकुलेट कर सकते हैं। ये हो सकता हो कि डायरेक्टर बोनस पॉइंट आपके नेटवर्क में आपके बिजनेस वॉल्यूम के अकॉर्डिंग कुछ डिफरेंस हो, लेकिन दोस्तों जितना बिजनेस वॉल्यूम आपके पूरे मंथ में आपका जनरेट होगा उसको हमें सिक्स परसेंट से मल्टीप्लाई करके हमें उसको डायरेक्टर बोनस पॉइंट निकालने हैं एंड then उसको 1.25 से मल्टीप्लाई करके हमें उसकी डायरेक्टर बोनस पॉइंट की जो डायरेक्टर बोनस की वैल्यू जो है वो निकल के आ जाएगी हमारी। तो इस तरह से आप अपना डायरेक्टर बोनस निकाल सकते हैं, चाहे आपका हो चाहे आपके नेटवर्क में किसी का भी हो। अप्रोक्सीमेट डायरेक्टर बोनस पॉइंट की जो वैल्यू रहती है वो 1.25 होती है, कभी 1.24 होती है, कभी 1.28 होती है। तो जिस मंथ कंपनी का टर्नओवर जैसा होता है उसके अकॉर्डिंग हमारी डायरेक्टर बोनस पॉइंट की वैल्यू होती है, उसके अकॉर्डिंग आपका डायरेक्टर बोनस जो है वो कैलकुलेट किया जाता है। तो इससे रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। Till then stay safe, stay healthy. Thank you, thank you so much.